बनारस का संकीर्ण गलियों वाला इलाका, हर ओर मंदिरों की घंटियों की आवाज और गंगा के तट पर बसी हुई पवित्रता। इसी शहर के एक पुराने मोहल्ले में एक बुढ़िया सुशीला बाई रहती थी। सुशीला बाई के पास एक पुराना जंग खाया हुआ बक्सा था, जिसमें कुछ ghungru रखे थे। मोहल्ले के बच्चे अक्सर उसे तंग करते थे, बाई, ये ghungru किसके हैं? वह सिर्फ मुस्कुरा देती और कहती, एक दिन तुम्हें सब पता चलेगा। एक दिन बाई की मृत्यु हो गई। मोहल्ले में एक सन्नाटा छा गया। उसकी मौत के बाद बक्सा मोहल्ले के मंदिर में रख दिया गया। उस बक्से की बात पूरे शहर में फैल गई। लोगों में उत्सुकता बढ़ती गई कि आखिर उन घुंघरुओं का रहस्य क्या है। रात के समय मंदिर के पुजारी ने सपना देखा। सपने में एक नृत्यांगना ghungru पहने हुए नृत्य कर रही थी। उसने पुजारी से कहा, ये ghungru मेरे हैं, मैं सुशीला बाई हूँ। इस बक्से का रहस्य खोलो और सबको बताओ। पुजारी घबराकर जाग गया। अगले दिन उसने मंदिर में सभा बुलाई और सभी को सपना बताया। मोहल्ले के लोग एकत्र हुए और बक्से को खोलने का निर्णय लिया। जब बक्सा खोला गया तो उसमें एक पुराना पत्र मिला। मैं सुशीला एक समय में एक प्रसिद्ध नृत्यांगना थी। मेरे नृत्य से लोगों को प्रेरणा मिलती थी। पर एक दिन मैंने देखा कि मेरे नृत्य का उपयोग बुरे कामों के लिए हो रहा है। मैंने नृत्य छोड़ दिया और इन घुंघरुओं को बक्से में बंद कर दिया। यह मेरी कहानी है। अगर कोई इन्हें पहनकर नृत्य करेगा तो उसे यह ध्यान रखना होगा कि वह नृत्य केवल सच्चाई और ईमानदारी के लिए हो। इस पत्र ने सभी को झकझोर कर रख दिया। तभी भीड़ में से एक युवती नेहा आगे आई। नेहा को बचपन से ही नृत्य का शौक था, लेकिन उसके गरीब परिवार ने उसे कभी सपोर्ट नहीं किया। उसने सुशीला बाई के ghungru उठाए और पहने। नेहा ने वही ghungru पहनकर नृत्य करना शुरू किया। उसकी कला में एक अद्वितीय चमक थी, जैसे ghungru खुद उसे दिशा दे रहे हों। नेहा का नृत्य देखकर सभी मंत्रमुग्ध हो गए। उसने अपने नृत्य से सुशीला बाई की आत्मा को सम्मान दिया और गांव के लोगों को प्रेरणा दी कि कला और संस्कृति केवल मनोरंजन नहीं, बल्कि जीवन को संवारने का साधन हो सकते हैं। धीरे धीरे नेहा का नृत्य प्रसिद्ध होने लगा। उसने अपनी मेहनत और समर्पण से बनारस ही नहीं, पूरे देश में नाम कमाया।
उसके नृत्य के माध्यम से सुशीला बाई की कहानी और उनके ghungru का महत्व भी लोगों तक पहुंचा। नेहा ने सुशीला बाई की विरासत को आगे बढ़ाया और अपने नृत्य के माध्यम से समाज को एक नई दिशा दिखाई। वह सभी को यह सिखाने में सफल रही कि असली कला वह होती है जो सच्चाई और ईमानदारी के मार्ग पर चलती है। उसकी यह यात्रा न केवल एक नृत्यांगना की सफलता की कहानी थी, बल्कि यह प्रेरणा की एक मिसाल भी बन गई। ghungru अब केवल एक वस्तु नहीं, बल्कि एक प्रेरणा का प्रतीक बन गए थे। नेहा ने साबित कर दिया कि सच्ची कला और समर्पण से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है। सुशीला बाई का सपना अब नेहा की नृत्य में जीवित था और उनके ghungru की खनक हर किसी को यह संदेश देती थी कि समर्पण और ईमानदारी से किया गया काम कभी व्यर्थ नहीं जाता।